हेलो एवरीवन, आप देख रहे हैं RankPlus the Learning App और मैं हूं चंदन सर। डियर साथियों, आज हम लोग एमसीक्यूज क्लास स्टार्ट करने जा रहे हैं। एमसीक्यूज क्लास 26, लैब फाउंडेशन 2.0 का बैच चल रहा है, उसका एमसीक्यूज क्लास है। ये सारे एमसीक्यूज क्लास आपको RankPlus the Learning App पे फ्री लाइब्रेरी सेक्शन में अवेलेबल होता है। अगर पीडीएफ भी प्रिंट करवाना है तो भी वहां अवेलेबल होता है। साथ ही साथ आप सभी प्रकार की अपनी लैब कंपटीशन एग्जाम की तैयारी करने के लिए RankPlus, जो टी शर्ट के ऊपर नाम आपको दिख रहा है, RankPlus the Learning App play store से डाउनलोड करके आप अपनी प्रिपरेशन भी कर सकते हो। स्टार्ट करते हैं आज के MCQs class sir. Question number first देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, the difference between plasma and serum is that plasma. देखो क्वेश्चन अच्छा पूछा है लेकिन थोड़ा घुमा के पूछा है। क्वेश्चन तो बड़ा सिंपल है कि सर प्लाज्मा और सीरम दोनों में डिफरेंस क्या होता है, लेकिन डिफरेंस में भी जो आपको डिफरेंस बताना है वो प्लाज्मा के रेफरेंस में बताना है, ना कि सीरम के रेफरेंस में बताना है। ठीक है, अब ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन है डज नॉट कंटेन फाइब्रिनोजन, ये तो गलत है सर। जो सीरम होता है प्लाज्मा में सभी क्लोटिंग फैक्टर प्रेजेंट होते हैं। कैल्शियम जो है, अगर एडीटीए एंटीकोगुलेंट के साथ आप सैंपल लिए हैं तो कैल्शियम जो है चिलेटिंग बाइंड कर लेगा एंटीकोगुलेंट के साथ, एडीटीए के साथ। रेस्ट ऑफ सारे एंटीकोगुलेंट प्लाज्मा में प्रेजेंट होंगे, इंक्लूडिंग द फाइब्रिनोजन एफपीटी। फाइब्रिनोजन कौन सा है सर? क्लोटिंग फैक्टर नंबर फर्स्ट को हम लोग बोलते हैं फाइब्रिनोजन। अगर हम इसको एडीटीए में सैंपल में नहीं लिए होते या किसी भी एंटीकोगुलेंट में हम इसको नहीं लिए रहते सैंपल को, तो वो क्लॉट बन करके सीरम बन जाता। अगर ब्लड को हम लोग प्लेन वाइल में लेते हैं तो सीरम बन जाता है, क्लॉट होने के बाद सेंट्रीफ्यूज करें सीरम निकलेगा। किसी एंटीकोगुलेंट में ब्लड लीजिए, सेंट्रीफ्यूज कीजिए तो प्लाज्मा निकलेगा। जाहिर सी बात यही होता है। तो जब सीरम बनता है उस ड्यूरिंग होता क्या है सर, ब्लड की क्लॉटिंग हो जाती है। क्लॉटिंग होने में जो क्लॉटिंग के मैकेनिज्म होते हैं जैसे कि क्लॉटिंग फैक्टर्स, वो यूटिलाइज हो जाते हैं। तो जब प्लाज्मा से सीरम बन गया, ब्लड में प्रेजेंट प्लाज्मा सीरम बन गया क्लॉट होकर के, तो उसमें फाइब्रिनोजन क्लॉटिंग फैक्टर यूटिलाइज हो जाता है। मतलब ये फाइब्रिनोजन जो होता है वो सीरम में एब्सेंट होता है। कि अगर ये सीरम के कंडीशन में पूछता ना सर, तो ये ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट होता है। क्वेश्चन बहुत सिंपल है लेकिन घुमाया बस इस केवल एक वर्ड से है, दैट प्लाज्मा। डिफरेंस बताना है लेकिन प्लाज्मा को सामने रख के बताना है, सीरम को नहीं।
तो फाइब्रिनोजन प्लाज्मा में प्रेजेंट होता है, सीरम एब्सेंट होता है। How has more water, ज्यादा वाटर प्रेजेंट होता है प्लाज्मा में, ऐसा कोई है नहीं सिस्टम। जो सीरम होगा वही प्लाज्मा भी होगा। मेनली डिफरेंस आपको क्लॉटिंग फैक्टर्स का आएगा, फ्लूइड वॉल्यूम का नहीं, दोनों तो फ्लूइड वॉल्यूम ही है ब्लड के। Contains fibrinogen, yes it's a correct. Fibrinogen जो होता है प्लाज्मा में यूटिलाइज नहीं होता है ब्लड को क्लॉट करने में, इसलिए प्लाज्मा में फाइब्रिनोजन प्रेजेंट होता है। तो इसलिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो गया ऑप्शन नंबर सी, क्योंकि प्लाज्मा के लिए पूछ रहा था, प्लाज्मा में फाइब्रिनोजन प्रेजेंट होता है, जबकि सीरम में फाइब्रिनोजन एब्सेंट होता है। यही मेन डिफरेंस है। ये फाइब्रिनोजन, ये फाइब्रिनोजन जो है सर वो प्लाज्मा में प्रेजेंट होगा और ये जो है सीरम में एब्सेंट होगा। यानी स्टेटमेंट नंबर वन सीरम के लिए है, स्टेटमेंट थर्ड जो है वो प्लाज्मा के लिए, और स्टेटमेंट डी है कंटेन आयरन। आयरन तो दोनों में प्रेजेंट होगा, प्लाज्मा में भी और सीरम में भी, वही सब्सटेंस प्रेजेंट होंगे, तो इसलिए भी ये रॉन्ग है। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी। देखो सर क्वेश्चन वहीं से पूछ देता है जहां से आपको हमेशा आते हैं, वही सिंपल वाले, घुमाने के लिए दैट प्लाज्मा लिखा हुआ है। अगर यहां लिखा हुआ रहता the difference between plasma and serum is that serum, serum के कंडीशन में लिख देता तो स्टेटमेंट नंबर वन करेक्ट हो जाता, क्योंकि सीरम के लिए पूछ रहा था। क्लियर है? क्वेश्चन नंबर सेकंड देखते हैं। If you see this sign या symbol in the lab it means, अगर लैबोरेटरी में आप ए वाला साइन या सिंबल देखते हो तो इसका मतलब क्या है? सिंबल में हमको क्लियर दिख रहा है सर जी कि ये एक टेस्ट ट्यूब है, ये भी एक टेस्ट ट्यूब है। इस टेस्ट ट्यूब से कुछ ड्रॉप्स जो है वो गिर रहे हैं, गिरने के बाद ये लोहे के रड पे गिरे तो देखो यहाँ पर गल गया, ये हाथ के ऊपर गिरा, ये देखो हाथ के ऊपर गिरा, फिंगर भी गल गया। मतलब क्या है? मतलब है कि ये जो सब्सटेंस है कोई भी लोहे के रड पे गिरेगा किससे गलेगा? जो कोरोसिव सब्सटेंस होगा उसी से तो गलेगा। तो ये इसका, इसका मतलब क्लियर है कि ये जो सब्सटेंस है वो क्या है सर? कोरोसिव है। इसलिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी। अगर ये फ्लेमेबल हो, फ्लेमेबल रॉन्ग है, अगर ये फ्लेमेबल होता तो यहां पर आग का साइन रहता जलते हुए, है ना, जलते हुए दिखाते। अगर ऑक्सीडाइजिंग रहता तो ऑक्सीडेशन का यहां साइन दिखाते। अगर एक्सप्लोसिव रहता तो उड़ने का साइन दिखाते, ब्लास्टिंग का साइन दिखाते कि ब्लास्ट हो सकता है। लेकिन यहां पर सर जंग लग के गलने का साइन दिखा रहा है, तो that means क्या है कि ये जो सब्सटेंस जो इससे गिर रहा है वो अगर आपके हैंड पे गिर गया, बॉडी पे गिर गया, क्लॉथ पे गिर गया, तो वो क्या है सर, गल जाएगा। It's a corrosive. इसलिए इस करेक्ट, इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है option number B. Got it. Sign वाले बड़ा सोच समझ के आंसर करना, ऐसे क्वेश्चन जब भी आपसे पूछे जाएंगे तो बड़े ही होशियारी से आपको सर आंसर करने चाहिए लेबोरेटरी में, एग्जाम में।
क्वेश्चन नंबर थर्ड है, external quality assessment is needed for quality control. External और इंटरनल दो प्रकार के क्वालिटी कंट्रोल होते हैं। 1.0 के लैब फाउंडेशन 1.0 में पढ़ाया था आपको, 2.0 में बायोकेमिस्ट्री में पढ़ाया जाएगा। एक होता है इंटरनल क्वालिटी कंट्रोल, एक होता है एक्सटर्नल क्वालिटी कंट्रोल। इसमें बहुत सारी चीजें होती है, मैं तो फॉर्मली बोल दे रहा हूं, इतना आसान नहीं है। मुझे लगता है 5-6 क्लास हुआ था इस पे। तो क्वेश्चन ने पूछ रहा है कि जो एक्सटर्नल क्वालिटी असेसमेंट होता है, मतलब हम किसी थर्ड पार्टी को अपनी लेबोरेटरी की असेसमेंट के लिए अगर बुलाते हैं, इसमें होता है कि हम अपनी पूरी एक महीने के रिपोर्ट को एक थर्ड पार्टी को सेंड करते हैं, और ऐसे ऐसे सैकड़ों लेबोरेटरी जो होते हैं, एक थर्ड पार्टी काउंसिल एक होता है, उसको सेंड करते हैं। वो काउंसिल क्या करता है सर कि हमारा जो रिपोर्ट, जैसे 100 टेस्ट मैं अपने लेबोरेटरी में करता हूँ, ग्लूकोज करता हूँ, हीमोग्लोबिन करता हूँ, रेड ब्लड सेल काउंट करता हूँ, क्रिएटिनिन एस्टिमेशन करता हूँ, यूरिक एसिड एस्टिमेशन करता हूँ, जितने भी 100 प्रकार के मैं टेस्ट करता हूँ, 100 प्रकार के टेस्ट का जो 30 दिन में रिजल्ट आया है कई सारे पेशेंट का, वो पूरे के पूरे रिजल्ट मैं सेंड करता हूँ काउंसिल को, और वो जो है ऐसे ऐसे सैकड़ों लेबोरेटरी के सारे रिपोर्ट को एनालिसिस करता है, और एनालिसिस करके इसमें कंपैरिजन निकाला जाता है कि आपका जो रिजल्ट है वो ऑल ओवर मीन वैल्यू से कितना क्लोज है, मतलब आपका रिजल्ट कितने करेक्ट जा रहा है। कैसे? अनदर लेबोरेटरी के रिपोर्ट से सबको 100 200 लेबोरेटरी सबके रिपोर्ट से हमारे रिपोर्ट को भी एनालिसिस किया जाता है, कंपैरिजन किया जाता है। इस प्रकार से एक्सटर्नल क्वालिटी कंट्रोल असेसमेंट जो है वो किया जाता है। क्वेश्चन नहीं पूछ रहा है कि external quality assessment is needed for, external quality assessment क्यों जरूरत पड़ता है, क्यों जरूरी है? जरूरी इसलिए है कि comparing the performance of different laboratory, सभी प्रकार के लेबोरेटरी की परफॉर्मेंस जो है उसको कंपेयर किया जा सके, इसलिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा option number D. Option number first है monitoring the performance of a single laboratory, ये तो बिल्कुल गलत है सर। एक्सटर्नल क्वालिटी कंट्रोल क्या एक सिंगल लेबोरेटरी के लिए असेसमेंट करता है रिपोर्ट को? नहीं, 100 200 500 जितने लेबोरेटरी उसको सेंड करते होंगे सबको असेसमेंट करता है और फिर सबका कंपेयर करता है। डेली मॉनिटरिंग ऑफ एक्यूरेसी बिल्कुल गलत, इसमें इंटरनल क्वालिटी कंट्रोल में डेली मॉनिटरिंग हम करते हैं। डेली मॉनिटरिंग ऑफ प्रिसीजन ये भी हम इंटरनल क्वालिटी कंट्रोल में करते हैं। केवल एक्सटर्नल क्वालिटी कंट्रोल में ऑप्शन नंबर डी है जो कि करेक्ट है। Clear sir? Question number 4 देखते हैं। 5 ml of colour solution has an, ये क्वेश्चन बड़ा बढ़िया है, देखना जरा दिमाग से सोचने वाली क्वेश्चन है। क्वेश्चन है कि 5 ml एक कलर सॉल्यूशन है, उस सॉल्यूशन का एब्जॉर्बेंस जो है zero point zero point six double zero nanometre है, ये इसका ओडी है, ऑप्टिकल डेंसिटी है, ठीक है। सॉल्यूशन का वॉल्यूम कितना है सर? 5 ml है, ऑलराइट। अब बताना यह है कि एब्जॉर्बेंस ऑफ 10 ml, इसी सॉल्यूशन को 10 ml कर दिया गया है, तो 10 ml का सेम सॉल्यूशन का कितना कॉन्सेंट्रेशन होगा, कितना ऑप्टिकल डेंसिटी होगा? आप लोगों के मन में तुरंत आया होगा कि दुगना हो गया होगा, यही ना, बिल्कुल गलत हो जाएगा।
एक मिनट जरा ध्यान से सुनना, एक ग्लास लो, ठीक है, इस ग्लास में पांच एम एल कोई सॉल्यूशन डाल दो, ठीक, उस सॉल्यूशन का कॉन्सेंट्रेशन कितना है सर, zero point six double zero nanometre. एक ग्लास में यहां तक भरा हुआ है, ठीक है। अब एक हम चम्मच लिए, इसमें से एक चम्मच वो सॉल्यूशन निकाल लिए, तो सॉल्यूशन का वॉल्यूम कम हो गया चम्मच पे, लेकिन कॉन्सेंट्रेशन तो यही रहेगा सर जी, कॉन्सेंट्रेशन थोड़ा ही चेंज हो जाएगा वॉल्यूम कम होने से। इसमें हम और वाटर ऐड कर देते तब कॉन्सेंट्रेशन कम होता। वही क्वेश्चन यहां कहा कि पांच एम एल था जिसका zero point six double zero concentration है, अगर हम इसको दस एम एल कर देते हैं, लेकिन कॉन्सेंट्रेशन सेम सॉल्यूशन, इसी सॉल्यूशन को दस एम एल किया है, इसमें ऐड नहीं किया है वाटर, डाइल्यूट नहीं किया है इसको, सेम सॉल्यूशन लिख रहा है ना, तो अब इसकी क्वांटिटी या तो एक एम एल कर दो, या तो इसकी क्वांटिटी दस एम एल कर दो, या इसकी क्वांटिटी सौ एम एल रखो, कॉन्सेंट्रेशन तो सेम ही रहेगा। इसको इस, इस सॉल्यूशन को या तो हम चम्मच में ले लिए या तो जार में रख दो, कॉन्सेंट्रेशन तो सेम ही रहेगा सर। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा sir, option number C, concent solution का वॉल्यूम बढ़ा देने से कॉन्सेंट्रेशन पे इफेक्ट नहीं पड़ता। हाँ, उसी सॉल्यूशन में अगर वाटर ऐड कर देते, जैसे पांच एम एल का पहले था और इसी में पांच एम एल लिखता कि और ऐड कर दो, अब टोटल वॉल्यूम दस एम एल हो गया, तब कॉन्सेंट्रेशन कितना होगा वो बताओ, तब कॉन्सेंट्रेशन आधा हो जाता क्योंकि दुगना हमने वाटर कर दिया था। तो इसलिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा option number C, rest of option wrong है। ये सब सोचने वाली क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देखते हैं, prolonged fast cause. Prolonged fast का मतलब क्या है कि लंबे ड्यूरेशन तक अगर आप उपवास करते हो, फास्टिंग करते हो, तो क्या हो सकता है। लंबे समय तक यदि आप फास्टिंग करोगे तो एक तो हम पर डे खाते हैं तो क्या होता है, हम अगर पर डे खाना खाते हैं तो क्या होता है, भोजन खाते हैं, डाइजेशन होता है, डाइजेशन होकर के जो कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और फैट्स जो भी हमने खाया होता है वो एब्जॉर्ब होकर इंटेस्टाइन से हमारे ब्लड में जाता है, बाय द लिवर तक जाता है। लिवर में मेटाबॉलिज्म होता है। जो हम खाना खाते हैं ना, उसमें सब, हमारे फूड में सबसे ज्यादा जो क्वांटिटी होता है वो कार्बोहाइड्रेट का होता है। किस चीज का होता है सर? कार्बोहाइड्रेट्स का होता है। और इस कार्बोहाइड्रेट का मेटाबो डाइजेशन होकर हमारे बॉडी में सिंपल फॉर्म में ग्लूकोज, सुक्रोज, इन सभी फॉर्म में कन्वर्ट होता है। इन सभी ग्लूकोज और सुक्रोज को जो है मेटाबॉलिज्म होता है लिवर में ग्लाइकोलाइसिस के थ्रू। किसके थ्रू? ग्लाइकोलाइसिस के थ्रू। और क्या बनता है सर? एटीपी बनता है। और इसी एटीपी को हमारा बॉडी यूटिलाइज कर लेता है। ये पर डे होता है जब हम खाना खाते हैं। कुछ अमाउंट में एक ग्लूकोज जो है हमारे लिवर में स्टोर भी होता है। उस स्टोरेज फॉर्म ऑफ ग्लूकोज को हम बोलते हैं ग्लाइकोजन। क्या बोलते हैं सर? ग्लाइकोजन। अब जिस दिन हम भूखे रहते हैं, फास्टिंग करते हैं, तो उस दिन तो हमने खाना खाया नहीं, तो ये ग्लूकोज बना नहीं, ग्लूकोज नहीं बना तो एटीपी नहीं बनेगा, एटीपी नहीं बनेगा तो बॉडी को तो एनर्जी चाहिए। तो क्या करता है कि जो स्टोरेज फॉर्म ऑफ ग्लाइकोजन रहता है उसको यूटिलाइज करता है।
लेकिन स्टोरेज फॉर्म ऑफ ग्लाइकोजन जो है वो एक लिमिट अमाउंट में है। इसको फिर ग्लाइकोजन को यूटिलाइज करके एटीपी बनाया, लेकिन बनाते बनाते एक समय तक खत्म हो गया। अब आपका उपवास एक दिन में नहीं दस दिन में टूटने वाला है, या पांच दिन में टूटने वाला है, या महीनों दिन तक चलने वाला है, ऐसा हो सकता है ना। तो यदि ऐसा हो गया, आपने उपवास कर लिया, गांधी जी जैसा करते थे ना, जैसे अन्ना हजारे हमारे करते हैं फास्टिंग, महीनों दिन तक अनशन पे बैठ गए, तो फिर कहां से आपके बॉडी को एनर्जी मिलेगा? फिर आपकी बॉडी में जो lipid cells adipose tissue store थे वो सभी यूटिलाइज होने लगेंगे। उनके लिपिड के यूटिलाइजेशन से क्या होगा सर? जब लिपिड का मेटाबॉलिज्म स्टार्ट हो जाएगा, जब लिपिड का मेटाबॉलिज्म स्टार्ट होगा ना, तो ह्यूज अमाउंट में जो है केटोन बॉडी जो है वो आपकी बॉडी में प्रोड्यूस होगा। और वो एसीटोन लिपिड का मेटाबॉलिज्म में पढ़ाया था ना आपको यूरिन मेटा क्लिनिकल पैथोलॉजी में, कीटोन बॉडी का डिटेक्शन में, और फिर ह्यूज अमाउंट में कीटोन बॉडी जो है वो यूरिन से एक्सक्रीट होगा जब आप लंबे समय तक भूखे रहोगे तो। ऐसा क्यों? क्योंकि लिपिड का मेटाबॉलिज्म ज्यादा होने लगा, फिर आपके यूरिन में जो है ह्यूज अमाउंट में कीटोन बॉडी ऑब्जर्व होने लगेगा। यानी आप प्रोलॉन्ग टाइम तक भूखे प्यासे रहते हो तो ketone body will detect in your urine. इसलिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा सर, इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा sir option number B. Option मेरे देख गया है हाइपरग्लाइसेमिया। हाइपरग्लाइसेमिया का मतलब है कि ग्लूकोज का कंसंट्रेशन बढ़ जाना। भाई साहब हम खाना खा नहीं रहे हैं लंबे समय से, ग्लूकोज बढ़ेगा कहां से? ग्लूकोज तो और फॉल डाउन होता चला जाएगा, घट जाएगा। प्रोटीन यूरिया, प्रोटीन यूरिन में बहुत ह्यूज अमाउंट में जाने लगेगा सर, सवाल ही नहीं पैदा होता। प्रोटीन सर हम खाते ह्यूज अमाउंट में इंटेक करते तब प्रोटीन यूरिया होता है ना, या हमारा किडनी काम नहीं करना स्टार्ट होता तब प्रोटीन यूरिया होता। ऑप्शन नंबर डी है both A and B, A and B both गलत है, केवल B is the correct. Hyperglycaemia नहीं होगा, ग्लूकोज जो है ह्यूज अमाउंट में नहीं इंक्रीज आउट होगा। ठीक है सर। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है how much water should be. अच्छा ये क्वेश्चन और भी बढ़िया है, देखो ये क्वेश्चन कितना इंपॉर्टेंट है और ये आपको परसेंट सॉल्यूशन पढ़ाया था मैं 1.0 में, लैब फाउंडेशन 1.0 में, 2.0 में सॉल्यूशन भी पढ़ाया नहीं गया, पहुंचेंगे वहां तक भी तो पढ़ाऊंगा। देखो ये क्वेश्चन पढ़ के लगेगा कितना कॉम्प्लेक्स है, देखना कितना इजीली आंसर निकलेगा। क्वेश्चन ने पूछा है कि how much water should be add 5 ml of I solution of 10% of NaOH, NaOH to bring it to 7.5%। Question ये पूछ रहा है कि हमें कितना मात्रा में पानी ऐड करना होगा। जैसे हमारे से पास पहले से एक सॉल्यूशन है 500 ml उसकी क्वांटिटी है, ठीक है सर, ये क्या है इसकी क्वांटिटी है 500 ml, ठीक। एक सॉल्यूशन हमारे पास है वो 500 ml है उसका क्वांटिटी, और उसकी कॉन्सेंट्रेशन कितनी है सर, 10% उसका कॉन्सेंट्रेशन है।
है, हाँ दस परसेंट जो है उसका कॉन्सेंट्रेशन है, ठीक है, जो हमारे पास एक पहले से पड़ा हुआ है सॉल्यूशन। क्वेश्चन ने पूछ रहा है कि इस सॉल्यूशन में कितना और पानी ऐड करोगे, ऐड करना पड़ेगा जिससे कि ये दस परसेंट से साढ़े सात परसेंट इसका कॉन्सेंट्रेशन हो जाएगा, यानी कॉन्सेंट्रेशन इसका घट जाए। तो कॉन्सेंट्रेशन घटेगा कब? जब इसमें हम पानी और ऐड कर देंगे, डाइल्यूट कर देंगे तभी तो। वही क्वेश्चन पूछ रहा है कि इसमें कितना पानी ऐड करोगे कि दस परसेंट से साढ़े सात परसेंट तक हो जाएगा। है ना, थोड़ा घुमाया हुआ सवाल लग रहा होगा सर जी बहुत हार्ड है, लेकिन हम कह रहे हैं बहुत पिद्दी सा क्वेश्चन है, बहुत इजी है। एक फॉर्मूला बताया था परसेंट सॉल्यूशन में, सभी पे वो अप्लाई नहीं होता है, सभी को एग्जाम्पल दे दे के अलग अलग वहां मैंने पढ़ाया था, टू पॉइंट में भी बहुत डिटेल में पढ़ाऊंगा अलग अलग, लेकिन इस प्रकार के क्वेश्चन के लिए वो फॉर्मूला एकदम सटीक है और उसी से आंसर निकलेगा। एक परसेंट सॉल्यूशन में होता है फॉर्मूला। फॉर्मूला क्या होता है प्यारे? फॉर्मूला होता है C one V one, C one V one is equal to होता है सी टू वी टू। अब यहां पर सी वन का मतलब क्या है? कॉन्सेंट्रेशन फर्स्ट, वॉल्यूम का मतलब है वॉल्यूम फर्स्ट, सी टू का मतलब है कॉन्सेंट्रेशन सेकंड एंड we to का मतलब है वॉल्यूम सेकंड। तो हमारा पर सर पांच सौ एम एल क्या है? पांच सौ एम एल वॉल्यूम है। क्या है सर जी? वॉल्यूम है, मतलब वी वन है पांच सौ एम एल और दस परसेंट क्या है? कॉन्सेंट्रेशन है किसका? फर्स्ट वाले वॉल्यूम का, यानी कि दस परसेंट क्या है? सी वन है। और साढ़े सात परसेंट क्या है? दूसरा एक वॉल्यूम हमें तैयार करना है, तो यानी कि सेकंड परसेंट सी टू है, सेकंड कॉन्सेंट्रेशन है। और हमें निकालना क्या है कि कितना वाटर ऐड करें, मतलब कि हमें we to जो है वो ज्ञात करना है कि वॉल्यूम दूसरा कितना निकलेगा जिससे कि साढ़े सात परसेंट बन जाएगा। बस इस फॉर्मूला पे बिठा दो। सी वन कितना है सर? सी वन है दस परसेंट, we one कितना है? पांच सौ एम एल है, सी टू कितना है? साढ़े सात परसेंट है, और we to हमें पता नहीं है। तो क्या होगा, मैथ जैसे कैलकुलेट करते थे ना, बिल्कुल करते थे, दस इंटू फाइव हंड्रेड ये आ जाएगा इधर डिवाइड में सेवन पॉइंट फाइव हो जाएगा, इज इक्वल टू हो जाएगा वी टू। अब we two is equal to क्या हो जाएगा सर? ये हो जाएगा, ये पॉइंट ऊपर जाएगा तो एक जीरो और ऊपर चला जाएगा, तो ये हो जाएगा पांच पे एक दो तीन और एक चार, एक दो तीन चार zero divided by seventy five, divided by seventy five. इसको कैलकुलेट करो, किधर है मेरा मोबाइल, इसको कैलकुलेट करो कितना है, पचास हजार है, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार डिवाइडेड बाय पचहत्तर, कितना आएगा सर?
66.6 ml आएगा। मतलब ओवरऑल मान के चलो 666 ml जो है अगर इसमें वाटर ऐड किया जाए तो इसका वॉल्यूम जो है वो 10% हो जाएगा। छियासठ एम एल है, हाँ ऑप्शन नंबर ए में है 666 एम एल, यानी इस क्वेश्चन का करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा सर ऑप्शन नंबर ए। देखा कितना इजी था, कोई हार्ड था ही नहीं इसमें। ढाई सौ एम एल, एक सौ छियासठ और एक सौ नवासी रॉन्ग है। क्लियर सर, गॉट इट कि ये क्वेश्चन का आंसर निकला कैसे। चलिए सर ठीक है, अब हम लोग देखते हैं question number 7। Question number 7 है pentose phosphate metabolism cycle is important to the cell because it give. एक साइकिल होता है, आपको कार्बोहाइड्रेट मेटाबॉलिज्म में पढ़ाया हूं, ग्लाइकोलाइसिस पाथवे उसको बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Glycolysis pathway. लास्ट में पायरुवेट बनता है एनाबो, एनारोबिक में, और लैक्टेट बनता है एरोबिक में लैक्टेट बनता है एनारोबिक। ग्लाइकोलाइसिस पाथवे में पायरुवेट बनता है लास्ट में, और इस ड्यूरिंग में लॉट ऑफ स्टेप्स होते हैं जिनमें एटीपी का प्रोडक्शन भी होता है और यूटिलाइजेशन भी होता है, और ये पूरी ग्लाइकोलाइसिस पाथवे के थ्रू जो है हमें एनर्जी मिलता है बॉडी में। पूरी प्रोसेस ग्लूकोज से स्टार्ट होता है, ग्लूकोज का मेटाबॉलिज्म स्टार्ट होता है, ग्लूकोज टूट करके जो है सर पायरुवेट बन जाता है। 6 से 7 स्टेप्स यहाँ होते हैं, वो डिटेल अभी पढ़ाऊंगा कार्बोहाइड्रेट में, कार्बोहाइड्रेट के मेटाबॉलिज्म में। ग्लूकोज जो है हेक्सोकाइनेज के प्रेजेंस में एक एंजाइम होता है, टूट करके ग्लूकोज 6 फॉस्फेट बनता है। एक glucose 6 phosphate PHI phosphate hexose isomerase एक एंजाइम होता है, उस एंजाइम्स के प्रेजेंस में ग्लूकोज 6 फॉस्फेट टूट करके फ्रुक्टोज 6 फॉस्फेट बन जाता है, और इस तरीके से आगे पूरी प्रोसेस चलता है। जिस स्टेप पे ग्लूकोज 6 फॉस्फेट बनता है सर, ये तो पूरी स्टेप बनता चला गया यहां तक पायरुवेट तक, यहां से एक और पाथवे, शॉर्ट पाथवे इधर निकलता है, उसको हम लोग बोलते हैं triple P phosphate pentose phosphate pathway. क्या बोलते हैं? Pentose phosphate pathway. एक्चुअल में ग्लूकोज 6 फॉस्फेट जो है वो टूट करके जी सिक्स पीडीएच एंजाइम्स के प्रेजेंस में, ग्लूकोज 6 फॉस्फेट डिहाइड्रोजिनेज एंजाइम्स के प्रेजेंस में ग्लूकोज 6 फॉस्फेट का ब्रेकडाउन होता है, और ब्रेकडाउन होके लास्ट में राइबोलोज बनता है, फ्रुक्टोज बनता है। ये पूरा जो पाथवे चलता है, इस पाथवे को हम बोलते हैं पेंटोज फॉस्फेट पाथवे। बट ये पाथवे जो है इस ग्लाइकोलाइसिस में नहीं सरप्राइज किया जाता है, क्योंकि ग्लूकोज 6 फॉस्फेट का केवल इधर पाथवे चलता है।
और ये पाथवे एनाबॉलिक होता है। एनाबॉलिक का मतलब एनर्जी यूटिलाइजेशन। कैटा मेटाबॉलिज्म में दो प्रोसेस होता है, एक एनाबॉलिज्म एक कैटाबॉलिज्म। एनाबॉलिज्म में एनर्जी यूटिलाइज होगा, कैटाबॉलिज्म में एनर्जी ब्रेकडाउन होकर के रिलीज होगा, मिलेगा, एटीपी बनेगा। तो इसमें जो है ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट का जब फॉस्फेट पेंटोज फॉस्फेट पाथवे में पेंटोज शुगर बनता है तो इसमें जो है एनएडीपीएच प्रोडक्शन होता है। क्या होता है सर? एनएडीपीएच। एनएडीपीएच का मतलब क्या होता है? Nicotinamide adenine dinucleotide phosphate. H जो लास्ट में हाइड्रोजन लगा है, ये एक्चुअल में एनएडीपी का रिड्यूस्ड मॉलिक्यूल है। एनएडीपी है तो मतलब समझ लो कि एनर्जी मिलेगा, एनएडीपीएच बन गया मतलब एनर्जी यूटिलाइज कर लिया है, ठीक है। इतनी सी बात सिंपल भाषा में समझो। तो जो ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट से इधर पीपीपी चला, triple P pentose phosphate pathway, detail में अभी नहीं पढ़ा रहा हूं, केवल समझाने के लिए बता रहा हूं। पेंटोज फॉस्फेट पाथवे जो चला, इसमें किस मॉलिक्यूल्स का प्रोडक्शन हुआ सर? इसमें एनएडीपीएच का प्रोडक्शन होता है, और ये फर्दर आगे बनता है तो इधर में एनएडीपी का प्रोडक्शन होता है। इधर में क्या है? एनर्जी मिलता है, यहां पर क्या है? एनर्जी यूटिलाइज हुआ। तो पेंटोज, ये जो पूरा घर दिख रहा है आपको ग्रीन कलर का, पेंटोज फॉस्फेट पाथवे में किस चीज का प्रोडक्शन हुआ? एनएडीपी का हुआ। रिड्यूस्ड एनएडीपीएच बन के, रिड्यूस एनएडीपी बन के एनएडीपीएच बना। Clear sir? यही क्वेश्चन यहां पूछा है कि पेंटोज फॉस्फेट मेटाबॉलिज्म अगर हो, पेंटोज फॉस्फेट पाथवे अगर हो, तो इस साइकिल में जो इंपॉर्टेंट प्रोडक्ट बनता है और जो सेल को मिलता है वो क्या बनता है? वो जो है वो एनएडीपीएच बनता है। दैट्स वाई इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा option number D, acetyl coenzyme A, ADP और एनएडीएच नहीं। Clear sir, got it? Question number eight देखते हैं। Urea is the final product of catabolism. Urea किसके कैटाबॉलिज्म का फाइनल प्रोडक्ट है सर? अमीनो एसिड का। अमीनो एसिड का ब्रेकडाउन होता है जिससे अमोनिया बनता है, मतलब प्रोटीन कह सकते हो। प्रोटीन का ब्रेकडाउन होता है कैटाबॉलिज्म में जिससे कि अमोनिया बनता है। अमोनिया जो है यूरिया साइकिल में कन्वर्ट होकर के यूरिया बनता है। तो यूरिया किसका एंड प्रोडक्ट हुआ सर? यूरिया एंड प्रोडक्ट हुआ अमीनो एसिड का। किसका हुआ सर? अमीनो एसिड का। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा option number A. Triglyceride wrong है, कोलेस्ट्रॉल रॉन्ग है, पॉलीसेकेराइड रॉन्ग है। ए यूरिया, एक आता है यूरिक एसिड, हालांकि ये सब बहुत डिटेल में आपको 2.0 में भी पढ़ाया जा चुका है। यूरिक एसिड किसका एंड मेटाबॉलिक प्रोडक्ट होता है सर? ये होता है प्यूरिन का। किसका होता है? याद रखना, कभी क्वेश्चन शायद इससे भी पूछ दे, प्यूरिन का। क्वेश्चन नंबर नाइन है light effects on the following. इनमें से कोई भी आपके पास प्रेजेंट हो सब्सटेंस और उस पर लाइट अगर पड़ता है तो किस पे इफेक्ट डाल सकता है, किस पे डाल सकता है आपके हिसाब से? कमेंट करके बताना।
लाइट इफेक्ट कलर पे डालता है। आपने कोई अच्छा कपड़ा खरीदा एकदम नया और उसको लगातार धूप में सुखाओ, गर्मी वाले धूप में, धीरे धीरे उस कपड़े का कलर चला जाता है। क्यों? क्योंकि लाइट जो है कलर को फेड आउट कर देता है। ग्लूकोज में लाइट होता है क्या? कलर, सॉरी, ग्लूकोज में कलर होता है क्या? नहीं। यूरिया में कलर है? नहीं। बिलिरुबिन तो सर पिगमेंट ही है। बिलिरुबिन का मतलब ही होता है पिगमेंट। कैसा कलर होता है? येलो कलर होता है। बिलिरुबिन को लाइट में रखो, इट विल फेड आउट। तो इसलिए लाइट किस पे इफेक्ट डालेगा सर? बिलिरुबिन पे डालेगा। इसलिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा option number C, calcium wrong answer है। बिलिरुबिन पिगमेंट ही है, येलो येलो कलर का पिगमेंट होता है, जिससे कि हमें हमारे बॉडी में जॉन्डिस क्रिएट हो जाता है। क्वेश्चन नंबर टेन है, one of the following electrolyte is affected by the haemolysis. अगर बॉडी में हेमोलाइसिस होता है तो नीचे दिया गया कौन सा इलेक्ट्रोलाइट जो है वो अफेक्ट होगा। देखो एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड ईसीएफ जो सेल के बाहर फ्लूइड होता है उसमें ह्यूज अमाउंट में सोडियम पाया जाता है। इंट्रा सेलुलर फ्लूइड में ह्यूज अमाउंट में जो है वो पोटासियम पाया जाता है। तो इंट्रासेलुलर मतलब सेल के अंदर, हेमोलाइसिस का मतलब क्या? सपोज दैट आरबीसी है, आरबीसी का अगर ब्रेकडाउन होगा, ब्रेकडाउन होगा उसी को हम बोलते हैं हेमोलाइसिस होना। तो आरबीसी के अंदर ह्यूज अमाउंट में क्या होगा? पोटासियम होगा। अगर इसका हेमोलाइसिस होगा तो ये पोटासियम निकल के कहां पर आ जाएगा सर? ईसीएफ में, एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड में आ जाएगा। कहां से? आईसीएफ से, इंट्रासेलुलर फ्लूइड से। यानी पोटासियम जो है एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड में बहुत ज्यादा हो जाएगा। तो हेमोलाइसिस होने से कौन सा इलेक्ट्रोलाइट अफेक्ट होगा सर? पोटासियम अफेक्ट होगा। कौन सा अफेक्ट होगा सर? पोटासियम अफेक्ट होगा। दैट्स वाई इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी। ये था दस क्वेश्चंस का सीरीज। होप सो आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। मिलते हैं हम लोग नए क्लास में नए क्वेश्चंस के साथ, नए टॉपिक के साथ। Thank you, thank you so much.